अमित्षा जी को है इन्हों ने जो सामान विधन सभा चुनाव 2022 का हो रहा है इन्हों ने अपने पार्टी के पब्लिक मीटिंग में दिनांग 2022 को सह्षवा 6 में अपने पार्टी का पचार करने गाने पचार के दोरान उन्हों ने जो इस्ट देव भगवान स्री भजरंग वली को का उदाहरन उन्होंने दे दिया आजम खान अतीक अहमद और मुफ्तार अन्सारी से तो इसके एक नवल किशोर जी है वकील है पेशे के वो अपने इस्ट देव बजरंग वाली के परसंसक है पुजारी है तो जब इनकी स्पीच विभिन समाचार पत्रों में परकासित हुआ तो उनके धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचा और जैसे उनको धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचा है और जो एकवार वो अपने घर मगाते हैं जागरन उसको पढ़ने के बाद उनके भावनाओं को ठेस पहुचा तो इसके बाद उन्होंने अमिशा जी को एक कानूनी नोटिस दिया था नोटिस देने के बाद इन्होंने एक परिवाद दाखिल गिया परिवाद दाखिल करने के बाद अधिनस्त नियाले ने ये कहा कि ये छे छेतरा धिकार हमारे छेतरा धिकार में नहीं है तिन्होंने खा खाशन से पत्र में छपे हुए समाचार से जिसको जहां पर आहत पहुंचती है वो जिला उनका छैतराधिकार उसके छैतराधिकार कार में आता है तो हम ने इस और्ड़र्र के खिलाब जो निगरानी दाः दाखिल किया कि धार्मिक भावना को पंत की भावना को धर्मिकी भावन को यह चैतरिता कि भावना को थेश पोंचें चुको्के उनको थेश पोंचा था मैं उनका धिबता था हमने रिमिजन दाखिल करि matter कर ईए और कानून के द्रिशिटिकद रखते हुए अधिन ने रिविजनर कोट ने उसको एड़िट कर लिया नोटी जारी हो गई है वो आएंगे फिर इसमें बहस होगी आगी करवेश तो क्या माना जा कि 15 मार्च को आ सकते हैं क्या अगर वो कानून का पालन करने वाला वेक्ति है गिरी मंतरी तो उनको आना चाहि और अगर ऐसा वो नहीं करते हैं तो यह समझा जाएगा कि खाली वो कानून का पार्ट अब लोगों को पढ़ाते हैं अपने को कानून से उनको को मतलब नहीं है हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ध निवाद